आप जानकर शौक हो जाओगे, हम इतनी आस लगाए बैठे थे नॉन वंदे भारत को लेकर कि ये वंदे भारत से काफी जादा रिलेटेबल होगी, बट ओफिशल्स ने इसके एक एक फीचर बता दिये है और इसे सुनकर आप भी बिलीव नी करोगे, सबसे पहले उन्होंने बड़ा बदलाव बताया कि इसकी स्पीड बहुत कम होगी, 130 km पर आर तकी ही होगी, जहां हमारी नॉर्मल वंदे भारत 180 km प्रदी घंटे की रफ्तार पकड लेती है, उन्होंने बताया कि क्योंकि इसकी विंडो उपन रहेगी तो इट इस नॉट सेफ एट हाईर स्पीड, सेकेंड उन्होंने बड़ा बदलाव बताया कि इसका एरो डाइनम फीचर वंदे भारत की तरह नहीं होगा, ये काफी नॉर्मल ही रखा जाएगा, आइडिया बेसिकली रेलवे का ये है कि हम हमारी लोकमोटीव को थोड़ा मॉडिफाइ करके आगे और पीछे दोनों सकाफ के अच्छे से कनेक्ट होंगी, सबसे बड़ा बदलाव इसमें बेसिकली है कॉपलर्स का ही, बिकास नॉर्मल जो हमारी राजधानी सशाधाबदी है, इसमें काफी नॉर्मल कॉपलर्स रहत है, लेकिन हमारी नॉन इसी वंदे भारत में बेहदी इंप्रूवड दूसरा इसमें फिर इंटीर्स में बड़े बदलाव किये जाएंगे ताकि पैसेंजर्स को बेस्ट इन क्लास एमिनिटीज दी जा सकें, रेल्वे ने आगे ये भी बताया कि हम हरे कोच में बिलकुल भी कॉंप्रमाइस नहीं करेंगी सेफटी के साथ, इसलिए फायर अलार सारा का सारा कलर मैचिंग कॉंबिनेशन में होगा, फायनलिल अब आ जाता है लांच डेट की कि कब हमें पहली बार ये देखने को मिलेगा, आपको बिलकुल जादा इंतिसार करने की ज़रुरत नहीं है, बस अब कुछ ही महीने बचे हैं, ओक्टोबर को लांच होने जारी ह इस ट्रेन को बनाने का मकसद ही ये था कि वंदे भारत जैसी फैसिलिटीज हम बेहादी चीपर दामों में हैं और वो भी विद स्पीड और कमफर्ट प्रवाइड कर सके हर एक मिडल क्लस फैमली को, जो अफोर्ट नी कर सकते आज के तारिक में वंदे भारत ट्रेन को, और अगर यहां तक आपने वीडियो देख लिए तो चैनल को सस्क्राइब करें बगएर नहीं जाएगा और साथी में आप कमेंट करके पताएगा कि आपको क्या लगता है, इस तरह की ट्रेन्स भारत में हिट होंगी या फिर फ्लॉप जाएगी, लेट आस नो इन कमेंट बिलो झाल